बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, हम अपने लेक्चर्स में, प्रीवियस लेक्चर्स में इफ़ेक्टिव राइटिंग्स के प्रिंसिपल को डिस्कस कर रहे थे। चंद एक प्रिंसिपल्स को हमने डिस्कस किया। आज हमारे सामने जो प्रिंसिपल है वो है avoid strong claims and hype, के फॉर्मल राइटिंग में आपने स्ट्रॉन्ग क्लेम्स और हाइप से आ, से अवॉइड करना है कि किसी भी किस्म के सख्त दावे इस किस्म के किए जाएं या मामले को एग्जैजरेट कर दिया जाए। एग्जैजरेट मीन कि उसमें मुबालगा आराई बयान कर दी जाए, बढ़ा चढ़ा कर बयान कर दिया जाए, तो इससे अवॉइड करना चाहिए। Any kind of extreme position is usually wrong by definition. किसी भी एक्सट्रीम पोजीशन को आम तौर पर गलत समझा जाता है। अगर आप किसी की तारीफ़ कर रहे हैं तो उसमें आपने मुबालगा कर दिया, उसकी एक्सट्रीम पोजीशन पे चले गए। किसी के मुखालिफ हैं तो उसकी एक्सट्रीम पोजीशन पे चले गए, तो ये चीज़ गलत समझी जाती है। Moreover hype language may take may make the reader doubt whether the message can be trusted. कहते हैं कि ये रीडर को भी शक में मुब्तला कर देती है, उसको मैसेज के अथेंटिक होने पर शक होने लगता है। Give the reader facts and let him or her decide whether this is without any doubts and the most effective solution. कहता है कि रीडर्स को जस्ट फैक्ट प्रोवाइड कर दें, रीडर के सामने जो कुछ है जस्ट वो बयान कर दें। जिस तरह कोर्ट्स में आ, बयान कर दिया जाता है, वकला लॉयर्स बयान करते हैं जो कुछ हुआ उसको बस एज it is बयान किया जाए, ताकि आगे से रीडर ख़ुद जजमेंट यूज़ करे, रीडर ख़ुद जज करे कि कौन इसमें दुरुस्त है कौन गलत है। जो वाक़या जिस तरीके से हुआ उसी तरीके से बयान कर दिया जाए। तो ये आगे इनकी एग्जांपल दे रखी है, ये इसमें पढ़ लीजिएगा, इसमें क्या मैसेज दिया है, किस तरीके से गलत दिया है और फिर ठीक क्या हो सकता है। नेक्स्ट है बी फैक्चुअल, हमेशा फैक्चुअल रहें, हमेशा हकीकत से करीब रहें, हकीकत बयान करें, गलत बात से अवॉइड करें। In order to in order for writing to be effective in transmitting user useful information one needs to concentrate on facts. आदमी को फैक्ट्स पर कंसंट्रेट करना चाहिए। Try to separate facts from emotion and interpretation of those facts. कहता है कि अपनी मर्ज़ी से उनकी तशरीह मत कीजिए, फैक्ट्स को अपनी तशरीहात से, अपने इमोशन से, अपने पर्सनल जो बायसनेस है उससे दूर रखिए। फैक्ट्स सिर्फ फैक्ट्स होने चाहिए, उनको न्यूट्रल अंदाज में आप जस्ट प्रेजेंट कर दें, आपकी पर्सनल अटैचमेंट उसमें बिल्कुल भी शो नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ भी इसकी एग्जाम्पल दी है, तो ये आप इसको पढ़ें, इसको समझने की कोशिश करें। नेक्स्ट प्रिंसिपल है pay attention to spelling. Spelling mistake जो है वो किसी भी तहरीर का बहुत बड़ा फॉल्ट है, तो ये अच्छी तहरीर की भी बदसूरती का बायस बनती है। Spelling mistake can lead to two problem. First, it makes a literate reader stumble. The reader pauses for a moment to register a misspelled word and figure out the correct spelling of intended word. कहते हैं कि इसके दो नुकसानात हैं, दो मसाइल हैं। पहला मसला तो ये कि जो भी लिटरेट रीडर है, जो भी पढ़ा लिखा रीडर है, वो पढ़ते हुए अटक जाता है उस गलत स्पेलिंग पर आकर, तो वहाँ पर वो जजमेंट यूज़ करता है और अपनी जजमेंट यूज़ करते हुए करेक्ट स्पेलिंग का गेस करता है और गेस करते हुए यहाँ पर जो ओरिजिनल वर्ड होना चाहिए था उस तक पहुँचने की कोशिश करता है। तो ये चीज़ उसको पढ़ते हुए रोक देती है। नेक्स्ट उसकी बताता है कि उसका उसका प्रॉब्लम क्या है कि second, spelling errors also make it less likely that the reader will take the written message seriously or remember it. दूसरा नुकसान इसका ये हो सकता है कि अगर रीडर इतना इंटेलिजेंट नहीं है तो वो उन्हीं मिसस्पेल्ड वर्ड्स को ओरिजिनल वर्ड समझ लेता है और उसी को आ, समझ कर उन्हीं को आ, मतलब अपनी मेमोरी का हिस्सा बना देता है। जिस तरह हम बच्चे के सामने उसको इंग्लिश पढ़ा रहे हों तो उसके सामने किसी भी वर्ड की स्पेलिंग अगर गलत हो तो वो उनको ठीक समझकर उन्हीं को याद कर लेगा। तो ये चीज़ इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन में एक बहुत बड़ी रुकावट है। तो इस तरह समटाइम यूँ भी हो सकता है कि आपके जो आपने स्पेलिंग लिखा है और उससे जो रीडर ने मीनिंग गेस किया, रीडर ने जो ओरिजिनल वर्ड गेस करने की कोशिश की, हो सकता है वो वर्ड ना हो जो आप लिखना चाह रहे हो। तो इस तरह कम्युनिकेशन गैप भी क्रिएट हो सकता है कि हमारा मैसेज ही ठीक तरीके से पढ़े लिखे रीडर तक ना पहुंच सके।
नेक्स्ट है pay attention to grammar. Grammar की तरफ भी तवज्जो लाजमी दे। ग्रामर की गलतियाँ भी मैसेज ना पहुँचाने में, मैसेज को को पहुँचाने में जो है वो रुकावट साबित हो सकती हैं। It is important to master some of the most important rules of grammar. अहम जो ग्रामर के रूल हैं उन पर मास्टर होना बहुत ज़रूरी है। These rules are useful conventions that aid in delivering a message. Violating these conventions may not uh, constitute a fatal flaw, yet may seriously distort the intended message or simply distract the reader from understanding the intended message. कहता है कि ये जो रूल्स हैं ग्रामर के, ये रूल्स पहले से ही कुछ ऐसी कन्वेंशंस हैं, कुछ ऐसे असूल ज़वाबित तय कर दिए गए हैं, बना दिए गए हैं, जो कि मैसेज को डिलीवर करने में, मैसेज का मीनिंग क्लियर करने में मददगार साबित हो सकते हैं, होते हैं। अगर हम इन रूल्स को वायलेट करेंगे तो इनके रूल्स के वायलेट होने से हमारा मैसेज की जो डिलीवरी है, वो हमारी जो लैंग्वेज हमने लिखी है उसमें जो हमारा मैसेज है वो ठीक तरीके से रीडर तक नहीं पहुंच सकेगा और वो उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाएगा। तो इन रूल्स में सबसे पहले कैपिटलाइजेशन है कि कैपिटल लेटर कहाँ आने चाहिए, तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि कैपिटल लेटर कहाँ कहाँ आता है, तो उसके बारे में यहाँ पर गाइड किया गया है। तो ये आप देख सकते हैं कि हर सेंटेंस का जो पहला वर्ड, पहला जो वर्ड है उसका पहला लेटर कैपिटल होता है, प्रॉपर नाउन का पहला लेटर कैपिटल होता है, और इस तरीके से आई का जो वर्ड है जो जहाँ भी आता है वो कैपिटल होता है। नेक्स्ट रूल है कि डेफिनेट और इनडेफिनेट आर्टिकल के बारे में, उनको बारे में आपको मालूम होना चाहिए कि ए एंड और दी कहाँ आते हैं, क्योंकि दी जो है वो डेफिनेट आर्टिकल है, ए एन वो इनडेफिनेट आर्टिकल हैं, वो आ, किसी आम मतलब नाउन के साथ आते हैं, और दी जब आता है तो वो उसको पर्टिकुलर बना देते हैं, किसी ख़ास किसी नाउन को ख़ास बना देते हैं वो। फॉर एग्ज़ाम्पल आप लोगों ने भी मिसाल सुनी होगी, जिस तरह बचपन में कहानी पढ़ते थे क्रो की, थर्स्टी क्रो की, तो उसमें बयान करता है कि once there was a crow, एक दफ़ा का जिक्र है कि एक कौवा था। अब यहाँ पर एक कौवा वो, वो इंडेफिनेट आर्टिकल है, तो अब जहाँ भी आगे क्रो बयान करेंगे हम तो दी क्रो लगाएंगे, the crow was very thirsty. अब वो प्रॉपर हो गया, वो एक डेफिनेट आर्टिकल बन गया, तो इस वजह से दी लगाएंगे। तो अगर वहाँ पर हम ए ए लगाते जाएं तो वो इनडेफिनेट हो हो जाएगा, और इस तरह ये चीज़ मीनिंग को, मैसेज को क्रिएट करने, मैसेज को डिलीवर करने में रुकावट हो सकती है।
तो इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए, जैसे यहाँ पर तफसीलात भी दी गई हैं। नेक्स्ट है ग्रामेटिकल पैरेललिज्म के यहाँ पर बताता है कि when listing things, जब आप डिफरेंट चीज़ों की लिस्ट बयान कर रहे होते हैं कि I like mangoes, apples, bananas, grapes, इस तरह डिफरेंट चीज़ों की एक लिस्ट बयान कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप कहते हुए I like banana, I like apples, mangoes, और फर्दर आप कहते हैं कि ग्रेप्स, स्ट्रॉबेरीज़, तो यहाँ पर आप फ्रूट्स को बताते चले जा रहे हैं। तो यहाँ इनके साथ ही अगर आप कह दें कि and I like horse riding, तो ये चीज़ इसी सेंटेंस के अंदर अगर कह दी जाए कि I like apples, banana, grapes and horse riding, तो ये ठीक शुमार नहीं होगी, तो इससे अवॉइड किया जाए। तो कहता है the items in list are expressed in the same grammatical forms, एक ही ग्रामेटिकल फॉर्म में होने चाहिए। For example all the item in a list need to be nouns, तमाम ग्रुप में जितने भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी नाउन होनी चाहिए या नाउन फ्रेज होनी चाहिए या फिर वर्ब या वर्ब फ्रेज होनी चाहिए। तो जैसे इसने यहाँ पर नीचे मिसाल में दी है कि I like lakes mountains, तो यहाँ पर लेक्स और माउंटेन्स दोनों नाउन हैं। And I like to ride horses, तो यहाँ राइड हॉर्सेज, यहाँ पर ये वर्ब फ्रेज आ गया। तो ये चीज़ इससे अवॉइड किया जाए, ये है ग्रामेटिकल पैरेललिज्म। नेक्स्ट है सिंगुलर वर्सेस प्लूरल। सिंगुलर और प्लूरल का भी जो रूल्स है कि किस तरीके से प्लूरल बनाते हैं उनका भी ख़ास ख्याल रखा जाए, कौन से नाउन प्लूरल बनते हैं और किस तरीके से बनते हैं, तो ये आपको मालूम है। तो यहाँ पर उनकी रूलिंग लिखी हुई है। और नेक्स्ट है टेंस। टेंस तो अहम है कि ये किसी भी लिटरेचर में बहुत अहमियत के हामिल रखते हैं कि अगर आप प्रॉपर टेंस यूज़ नहीं करेंगे तो आपका मीनिंग कन्वे नहीं हो सकता। तो इस तरह प्रॉपर टेंस यूज़ करना भी जो ख़ास बनता है उसका करेक्ट टेंस वो भी यूज़ किया जाए। और नेक्स्ट प्रिंसिपल है कि use proper punctuation. Punctuation marks भी यूज़ किए जाएँ, जहाँ पर फुल स्टॉप आता है वहाँ फुल स्टॉप सेंटेंस के एंड में यूज़ किया जाए, कॉमा जहाँ यूज़ किया जाता है वो कहाँ वहाँ कॉमा आना चाहिए। तो यहाँ पर उनके रूल्स लिखे गए हैं, तो ये आप पढ़ सकते हैं।
जितने भी पंक्चुएशन के रूल हैं यहाँ पर इन्होंने दिए हैं, उनमें से मुख्तसर करके चंद एक रूल्स, तो ये देख सकते हैं आप। नेक्स्ट है करेक्ट यूजेज ऑफ सेमी कॉलन, ये भी पंक्चुएशन के रूल्स में से। और फिर नेक्स्ट कहता है कि use text formatting to aid understanding, मतलब आ, समझने के लिए टेक्स्ट का फॉर्मेट इस तरीके से बनाया जाए कि वो समझने में आसानी हो। आप कंप्यूटर पर टाइप कर रहे हैं तो हेडिंग्स को बोल्ड कर दें और इसी तरह जहाँ इटैलिक्स करना हो इटैलिक्स कर दें किसी चीज़ को प्रोमिनेंट करने के लिए। तो इसी तरह किसी चीज़ को हाईलाइट कर सकते हैं। और तो ये मुख्तलिफ़ टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग है जिनको आप कंप्यूटर में यूज़ करके आप उनको अपना मैसेज जो है वो आसानी के साथ कन्वे कर सकते हैं। नेक्स्ट है use tables and figures to aid understanding. Understanding में हेल्पफुल होने के लिए आप तसावीर और टेबल्स को यूज़ कर सकते हैं जो कि समझने के लिए, रीडर के समझने के लिए आ, आसानी फ़राहम करती हैं। तो ये थे हमारे इफ़ेक्टिव प्रिंसिपल्स, इफ़ेक्टिव राइटिंग्स के चंद एक प्रिंसिपल हमने पढ़े। होपफुली आपको समझ आ गए होंगे। इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।